जय माँ कात्यायनी। प्यारे दर्शकों, आप सभी का वंदन अभिनंदन। मैं आचार्य प्रमोद मिश्रा आप सभी का स्वागत करता हूं और मंगल कामनाएं देता हूं सन 2024 के लिए, जो ये इंग्लिश नववर्ष है, अंग्रेजी नववर्ष है। मकर राशि का राशिफल किस तरह रहने वाला है 2024 में, इस विषय में चर्चा करेंगे। और सभी दर्शकों के लिए, सभी जातकों के लिए उस जगत जननी जगदम्बा से प्रार्थना करते हैं कि आप सभी लोग खूब उन्नति करें, खूब प्रसिद्धि पाएं जीवन में, लक्ष्मीवान हो, श्रीवान हो, भाग्यवान हो, स्वास्थ्यवर्धक हो, हर तरह से प्रार्थना मैं करता हूं आपके लिए। तो बात करने वाला हूं दर्शकों, इस वर्ष में 2024 में मकर राशि वालों के लिए कैसा रहेगा आपके लिए राशिफल। अलग अलग पहलुओं पर चर्चा करूंगा, अलग अलग विषयों पर चर्चा करूंगा, तो निवेदन है कि आप पूरे वीडियो में मेरे साथ बने रहें। दर्शकों, ये साल मकर राशि के जातकों के लिए मिला जुला यानी मिश्रित परिणाम लेकर आने वाला है। आर्थिक पक्ष के संदर्भ से साल की शुरुआत आपके लिए अच्छी रहने वाली है, खासकर फरवरी के महीने में, क्योंकि इस दौरान शुक्र और बुध जैसे शुभ ग्रह आपके लग्न में गोचर कर रहे होंगे। इसके बाद 5 फरवरी से 15 मार्च तक लग्न भाव में उच्च के मंगल की उपस्थिति भी आपके जीवन में नई ऊर्जा, अच्छा स्वास्थ्य और सफलता दिलाने में मददगार साबित होगी। दर्शकों, मकर राशि के जातकों के लिए शनि लग्न का स्वामी है और साथ ही दूसरे घर का स्वामी भी है और पूरे साल यह आपके दूसरे भाव यानी कुंभ राशि में उपस्थित रहेगा, जो बचत और बैंक बैलेंस में वृद्धि के लिए एक बेहद शुभ परिणाम साबित करने वाला है। दर्शकों, अब बृहस्पति और शनि के दोहरे गोचर के बारे में अगर बात करें तो इस वर्ष की पहली छमाही में 1 मई 2024 तक आपका चतुर्थ भाव में और अष्टम भाव यानी सिंह राशि सक्रिय रहने वाला है। ऐसे में चतुर्थ भाव के सक्रिय होने के चलते चतुर्थ भाव से संबंधित मामलों के लिए अनुकूल समय है। लेकिन साथ ही आठवें भाव के सक्रिय होने से पता चलता है कि यह अचानक होने वाली घटनाओं को बढ़ा सकता है। हालांकि शनि की दृष्टि के चलते स्थिति नियंत्रण में रहेगी। इस वर्ष आपके पार्टनर के साथ आपकी संयुक्त संपत्ति में वृद्धि होने के आसार हैं। तो बढ़ते हैं अलग अलग विषयों पर, विभिन्न पहलुओं पर चर्चा करते हैं और 2024 की सटीक भविष्यवाणी आपके लिए देखिए ध्यान से। बात करते हैं आर्थिक जीवन के लिए, तो ग्रहों की स्थिति के चलते इस साल आपका आर्थिक पक्ष बेहद ही अनुकूल नजर आ रहा है। शनि द्वितीय भाव के स्वामी होकर पूरे साल दूसरे भाव कुंभ राशि में स्थित रहेंगे, जो बचत और बैंक बैलेंस में वृद्धि के संकेत दे रहे हैं। बृहस्पति का गोचर चतुर्थ और पंचम भाव में दूसरे भाव के स्वामी के रूप में यह दर्शाता है कि पूरे साल आप अच्छे और शुभ कार्य जैसे कि घर खरीदना, बच्चे का जन्म, विवाह या उनकी शिक्षा पर खर्च, ऐसा कुछ करते नजर आएंगे। साल की पहली छमाही में 1 मई 2024 यानी अष्टम भाव सिंह राशि के सक्रिय होने से अचानक होने वाली घटनाओं की आशंका के संकेत भी दे रहा है। इसलिए आपको कहीं भी अपना पैसा निवेश करने से पहले अच्छी तरह से विचार कर लेने की जरूरत है। साथ ही किसी भी जोखिम भरे उद्यम में निवेश करने या बड़ा जोखिम लेने से बचने की सलाह आपको हम देते हैं। हालांकि सकारात्मक पक्ष की अगर बात करें तो आठवें भाव के सक्रिय होने से आपके पार्टनर के साथ आपके संयुक्त निवेश में वृद्धि यानी आप उन्नति करते नजर आएंगे। बात करते हैं स्वास्थ्य जीवन की। दर्शकों, स्वास्थ्य पक्ष के संदर्भ में इस साल आपको मिले जुले परिणाम मिलेंगे। वर्ष की शुरुआत स्वास्थ्य की दृष्टि से देखा जाए तो शुभ रहने वाली है, खासकर फरवरी का महीना, क्योंकि इस दौरान ज्यादातर शुभ ग्रह जैसे शुक्र बुध आपके लग्न में गोचर कर रहे होंगे। 5 फरवरी से 15 मार्च तक लग्न भाव में उच्च मंगल की उपस्थिति भी आपके जीवन में नई ऊर्जा, उत्तम स्वास्थ्य और सक्रियता प्रदान करने में मददगार साबित होगी। लेकिन इसके बाद आपको अपने स्वास्थ्य के प्रति ज्यादा सावधान रहने की आवश्यकता पड़ेगी, क्योंकि वर्ष की पहली छमाही में शनि और बृहस्पति के दोहरे गोचर के चलते आपका अष्टम भाव यानी सिंह राशि सक्रिय हो जाएगी, जिसके चलते आपको अचानक स्वास्थ्य समस्याओं जैसे कि चोट लगना या एक्सीडेंट आदि का सामना करना पड़ सकता है। अपना ध्यान रखें। 1 मई 2024 के बाद आपका 12वें भाव का स्वामी वृषभ राशि में आपके पंचम भाव में गोचर करेगा और आपके लग्न पर दृष्टि डालेगा। इसलिए 12वें भाव के स्वामी होने के चलते लग्न पर बृहस्पति की दृष्टि के चलते आपका वजन बढ़ सकता है, जिससे भविष्य में आपको ढेरों स्वास्थ्य समस्याएं उठानी पड़ सकती हैं। इसलिए आपको अपने स्वास्थ्य और कल्याण के प्रति ज्यादा सावधान और सचेत रहने चाहिए। दर्शकों, बात करते हैं करियर के लिए। करियर की दृष्टि से बात करें तो इस साल करियर के मामले में साल की शुरुआत अच्छी रहने वाली है। जानकारी के लिए आपको बता दें कि विलासिता, सुख सुविधा और आराम से संबंधित ग्रह शुक्र को माना गया है। ऐसे में फरवरी का महीना आपके लिए विशेष रूप से फलदायी साबित होगा, क्योंकि बुध शुक्र जैसे अधिकांश शुभ ग्रह आपके लग्न में गोचर कर रहे होंगे। ऐसे में ऐसे में यह समय आपके लिए उत्तम रहने वाला है। 5 फरवरी से 15 मार्च तक लग्न में मंगल की उपस्थिति भी आपके जीवन के लिए नई ऊर्जा, उत्तम स्वास्थ्य और सफलता प्रदान करने में सहायक साबित होगी। मकर राशि के जातकों के लिए इस वर्ष नौकरी की और नौकरी कार्य क्षेत्र से जुड़े लोगों के लिए औसत रहने वाला है। आपके दसम भाव पर बृहस्पति की सातवीं दृष्टि के चलते 1 मई 2024 तक आपके जीवन में वृद्धि होती रहेगी। हालांकि मकर राशि के वह जातक जो व्यवसाय के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं उनके लिए यह साल बहुत ही अच्छा रहने वाला है, क्योंकि दूसरी छमाही में आपके लिए धन कमाने का अनुकूल समय शुरू हो जाएगा।
एक मई 2024 के बाद जब वृषभ राशि में गोचर कर जाएंगे और आपके पंचम भाव में बृहस्पति और शनि के गोचर के चलते आपका एकादश भाव वृश्चिक राशि सक्रिय हो जाएगा, तब आपको जबरदस्त लाभ मिलेगा। आपके निवेश यहां तक कि व्यापार की वृद्धि के लिए दीर्घकालिक प्रभावशाली नेटवर्किंग के निर्माण के लिए समय उपयुक्त साबित होगा। बात करेंगे शिक्षा के लिए। मकर राशि के जातक जो भी छात्र छात्रिकाएं हैं, जातक जातिका हैं, उनके लिए यह साल बेहद शुभ रहने वाला है। एक मई 2024 को बृहस्पति के आपके पंचम भाव में गोचर के चलते मकर राशि के जातक जातकों को निश्चित रूप से शिक्षा में लाभ मिलेगा। आप इस वर्ष शिक्षा में अच्छा प्रदर्शन करने में कामयाब होंगे। साथ ही अपने जीवन में ज्ञान और एकाग्रता की वृद्धि होते भी देखेंगे, क्योंकि बृहस्पति आपके तीसरे भाव के स्वामी भी हैं। ऐसे में आप अपने शौक को अपने पेशेवर पाठ्यक्रम या अपनी पढ़ाई के हिस्से के रूप में चुन सकते हैं। इसके अलावा यह आपके बारहवें भाव का स्वामी भी है, जिसके चलते आप किसी दूर स्थान पर जाकर या विदेशी भूमि में अपनी पढ़ाई का सपना पूरा कर सकते हैं। इसके चलते आप अपने जीवन में किसी विदेशी गुरु के आने की उम्मीद भी रख सकते हैं। पंचम भाव से बृहस्पति आपके नवम भाव पर दृष्टि डालेगा, जो विदेश जाकर पढ़ाई करने वाले छात्रों के लिए शुभ संकेत दे रहा है। आपके पंचमेश शुक्र के बारे में अगर बात करें तो यह आपके पंचम भाव को नियंत्रित करता है। इसलिए शुक्र के गोचर के चलते साल के शुरुआती महीने पढ़ाई के लिए ढेर सारे अवसर आपके जीवन में लेकर आएंगे। साथ ही यह समय आपके लिए बेहद अनुकूल रहने वाला है। ऐसे में मकर राशि के छात्र जातकों को यह सलाह दी जाती है कि इस समय का सदुपयोग आप अपने शैक्षणिक विकास के लिए करें और अपने प्रयासों में निरंतरता निरंतरता जारी रखें। बात करेंगे पारिवारिक जीवन के बारे में। प्रिय दर्शकों, पारिवारिक जीवन के लिहाज से यह साल आपके लिए अनुकूल रहेगा। द्वितीय भाव में कुंभ राशि में द्वितीय भाव के स्वामी शनि की उपस्थिति निश्चित रूप से आपके परिवार का विस्तार करेगी और विवाह या बच्चे के जन्म के रूप में आपके परिवार में कोई नया सदस्य भी जुड़ सकता है। साल की पहली छमाही एक मई 2024 तक आपके चतुर्थ भाव में बृहस्पति की उपस्थिति घर का घर को ढेरों खुशियां प्रदान करेगी। मकर राशि के जो जातक नया घर खरीदना चाहते हैं या अपने उपस्थित घर का विस्तार या नवीनीकरण कराना चाहते हैं या नया वाहन खरीदना चाहते हैं और पिछले साल नहीं कर पाए थे, वह इस साल इसमें करने में कामयाब हो सकते हैं। इस साल के पहले भाग में विशेष रूप से फरवरी के महीने में आपका चतुर्थेश राशि में उच्च होगा। ऐसे में आपको इस संदर्भ में सफलता मिल सकती है। हालांकि साल के अंत तक आपके जीवन में ढेरों परेशानियां आ सकती हैं, क्योंकि इस वर्ष तेईस अक्टूबर को चतुर्थ भाव का स्वामी मंगल अस्त होने वाला है और साल के अंत तक आपके सप्तम भाव में स्थित रहने वाला है। इसलिए इस दौरान आपको विवाह यानी वैवाहिक जीवन में ढेरों समस्याएं उठानी पड़ सकती हैं। चलिए अब बात कर लेते हैं वैवाहिक जीवन के लिए।
वैवाहिक जीवन की बात करें तो यह साल आपके लिए औसत यानी मध्यम रहने वाला है, क्योंकि आपके सप्तम भाव पर किसी भी अशुभ या लाभकारी ग्रह का प्रभाव नहीं है, मध्यम प्रभाव है। इस साल आप अपने पार्टनर के साथ सुखद पल व्यतीत करते नजर आएंगे। साल के दूसरे भाग में आप अपने जीवन साथी के साथ किसी लंबी दूरी की यात्रा पर या फिर तीर्थ यात्रा पर भी जा सकते हैं। आप अपने जीवन साथी के साथ इस साल कई धार्मिक जगहों के दर्शन करते नजर आएंगे। साल के अंत में आपको ज्यादा सावधान रहने की आवश्यकता पड़ सकती है, क्योंकि 20 अक्टूबर 2024 से साल के अंत तक नीच का मंगल आपके सप्तम भाव में उपस्थित रहेगा, जो आपको स्वभाव से आक्रामक या हावी व्यवहार का बना सकता है, जिसके चलते वैवाहिक जीवन में कुछ समस्याएं खड़ी कर सकती हैं। इसके अलावा आपके वैवाहिक जीवन में आपकी मां या मां तुल्य किसी व्यक्ति के अत्यधिक हस्तक्षेप के चलते भी विवाद उत्पन्न हो सकता है। 1 मई 2024 वृषभ राशि में बृहस्पति का गोचर उन लोगों के लिए अनुकूल होगा जो इस वर्ष अपने परिवार का विस्तार करने में रुचि रखते हैं। चलिए बात कर लेते हैं प्रेम जीवन के लिए। प्रिय दर्शकों, प्रेम जीवन की बात करें तो यह साल प्रेम के संदर्भ में बेहद शानदार रहने वाला है। मकर राशि के सिंगल जातकों के लिए इस साल किसी रिश्तों में बंधने की प्रबल आशंका है। आप किसी दूर स्थान या विदेशी भूमि से भी किसी या फिर अपनी किसी स्थानीय पड़ोसी या किसी अलग संस्कृति और या पृष्ठभूमि वाले व्यक्ति के साथ रिश्तों में बन सकते हैं। मकर राशि के जो जातक पहले से ही किसी के साथ प्रेम में जुड़े हुए हैं, उन्हें लंबी दूरी के रिश्तों के चलते कुछ चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है। हालांकि अपनी आपकी प्रेम जीवन में निरंतरता बनी रहती रहेगी। अगर आप अपनी किसी से प्रेम करते हैं और उससे शादी करना चाहते हैं तो आप उस व्यक्ति को अपने परिवार से मिलवा सकते हैं। हालांकि आपको इस वर्ष जनवरी के महीने में और फिर नवंबर में थोड़ा सतर्क रहने की आवश्यकता होगी, क्योंकि आपका पंचमेश शुक्र 12वें भाव में गोचर करेगा और 12वें भाव के स्वामी बृहस्पति के साथ परिवर्तन योग का निर्माण करेगा, जो आपके प्यार में, आपके प्रेम में अनिश्चितता की वजह या कारण बन सकता है। चलिए बात कर लेते हैं मकर राशि की जो भी जातक जातिका हैं उनके लिए कि उनका उपाय कैसा रहेगा, क्या उपाय उनको करना चाहिए। तो ध्यान से उपाय को सुने और इसको करें। समाज के वृद्ध लोग, जो जरूरतमंद लोग हों या फिर दिव्यांग लोग हों, उनकी आप मदद करें। अपने अपने मामा मामी, यानी जो जातक जातिका हैं जो भी हैं, मामा मामी, परिवार और समाज के वृद्ध लोगों का सम्मान करें। कोशिश करें कि सात्विक भोजन का ही आहार करें, तामसी भोजन को त्याग दें। अपने सहयोगियों, नौकरों, श्रमिकों आदि को खुश रखें। इससे शनिदेव कृपा पर बनी रहती है। शनिवार के दिन कौवों को कुछ खाने को खिलाएं और चींटियों के लिए या पक्षियों के लिए बाजरा और आटे का उपयोग भी करें, यानी आटे का चींटियों को डालें और बाजरा या फिर सतनजा पक्षियों को डालने का प्रयास करें। ऐसा करने से आपका वर्ष बड़ा ही उत्तम बना रहेगा, आप स्वस्थ रहेंगे, मस्त रहेंगे और अच्छा जीवन जिएंगे और मन से, परिवार से आनंदित रहेंगे। बहुत बहुत मंगल कामना, बहुत बहुत शुभकामना। जय माँ कात्यायनी।